आ गए बेटा।
बड़ी अम्मा भैया आ गए।
अबे अबे।
हाँ कहीं में आया होगा?
मैं ड्यूटी में गाड़ी में।
हाँ हाँ।
हो ते का करत है?
मैं गोरा लिया भैया चाचा थू।
अरे अब अभी अब काय का चाचू करत है फालतू में?
तो का करम भैया भैंसिया एक ठा राखे बिना दूध घी बिना नहीं चले चार रिश्तेदार आएगे तो वो तो भैया लगता है।
अरे तो पैसन से खरीद ली ना कहाँ पड़ी है चक्कर में
हाँ तो सही है कहा था भैया पे का करूँ वो सयान आदमी है तो बैठे चैन पड़त है तो कराई का परी।
और जय हिंद साथियों मैं संतोष कुमार पटेल 2018 बैच का DSP हूँ और अभी मेरी तैनाती ग्वालियर ज़िले में एसडीओपी घाटी गांव के रूप में है। अ, मैंने बचपन से ही गांव में रहकर पढ़ाई की है और शासकीय स्कूल से पढ़ाई की है। तो हम लोग जंगल के किनारे रहते थे हमारे पिताजी लोग। तो जो भी आय का साधन होता था तो जंगल में जो मजदूरी होती थी उससे तेंदू पत्ता संग्रहण हुआ गर्मियों में, बारिश में वृक्षारोपण हुआ और अन्य सीज़न में जो शहद का संग्रहण होता था। इसके अलावा जो मजदूरी होती थी उससे जो आय होती थी उसका बहुत बड़ा हिस्सा हमारी जो पिताजी थे, माताजी, वो शिक्षा में खर्च करते थे। छठवीं सातवीं की पढ़ाई जब करनी होती थी तो जैसी मार्च में एग्ज़ाम हो जाए तो फिर अगली कक्षा की किताबें तो मिलती नहीं थी बाज़ार में जल्दी, तो सेकंड हैंड किताबें पिताजी ले आते थे। हालांकि मेरा मन नहीं करता था पढ़ने के लिए, लेकिन अब जो मिलेगा वही पढ़ेंगे, तो उन किताबों से हम लोग पढ़ना शुरू करते थे। और उसके बाद जब मैंने ग्रेजुएशन की तो पीएससी की तैयारी भी मैंने सेल्फ स्टडी ही की। और ये मेरी बचपन से भी आदत थी कि हम मैं पहले से ही तैयारी करना शुरू कर देता था और उस सेल्फ स्टडी की बदौलत ही मेरा सिलेक्शन हुआ। मैं कभी किसी कोचिंग के दरवाजे नहीं गया। स्कूल जाएं या किसी पार्टी में छोटी मोटी कोई फंक्शन हो जाते थे तो देखते थे हमारे साथ के जो पढ़ाने वाले दोस्त रहते थे वो अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर आते थे और हम लोग कई बार स्कूल की ड्रेस ही पहन कर चले जाते थे। तो बड़ा वैसा लगता था कि हम हमारे पास कुछ नहीं है। लेकिन मैं उन दिनों मन ही मन सोचा करता था कि गरीब घर में पैदा हुए, इसमें हमारी कोई गलती नहीं, ईश्वर ने जन्म दिया, लेकिन गरीब होते हुए हम मर जाएं या हमारे बच्चे गरीब घर में पैदा हों, ये हमारी असफलता होगी। तो मैं फिर मैं अपनी मेहनत पे लग जाता था, अपने लक्ष्य की ओर संकल्प लेकर समर्पित हो जाता था। जब सरकारी स्कूल में पढ़ते पढ़ते बारहवीं के बाद ग्रेजुएशन करने के लिए मैं भोपाल पहुंचा तो मुझे लगा कि जो मेरे पिताजी मेहनत से पैसा देते तो मैं भी कुछ पैसे कमाना शुरू करूं। इसके उस चक्कर में मैं मार्केटिंग करने लगा था, और जिसमें कुछ लोगों को जोड़ो फिर कमीशन आता है। तो वो मेरा पढ़ाई से रुझान कम हो गया था और मैं एक ही तरीके से गुमराह हो गया था बहुत ज़्यादा। तो घर वालों को मेरे से अपेक्षा थी कि पढ़ाई हो गई अब ये नौकरी करेगा, लेकिन उनको ये फल नहीं मिल रहा था, तो उन्होंने पैसा देना बंद कर दिया। जब वापस आ गए घर तो पिताजी का कहना था कि अब हमसे नहीं होगा और तुम्हें नहीं पढ़ना तो ये भैंस चराओ, चलो हमारे साथ हंसिया उठाओ, फावड़ा उठाओ और काम करो खेत में।
तब फिर मैंने निवेदन किया कि मुझे एक बार और मौका दे, अब मैं पढ़ूंगा, अब कहीं दिमाग नहीं लगाऊंगा। और फिर उसके बाद ज़िंदगी की दूसरी पारी शुरू की। मुझे याद है तीन अगस्त 2015 को मैंने संकल्प लिया था कि जब तक मुझे लाल बत्ती वाली नौकरी नहीं मिल जाएगी तब तक मैं दाढ़ी नहीं बनाऊंगा। और मेरी दाढ़ी लगभग पाँच छः इंच बड़ी हो गई थी, तो कुछ लोग मजाक उड़ाते थे। तो जब लोग मजाक उड़ाते थे तो मुझे अपना संकल्प याद आता था और मैं किताबों में लग जाता था। और उस संकल्प और मेरी मेहनत की बदौलत, माता-पिता के आशीर्वाद की बदौलत से मैंने पंद्रह महीने जो मेहनत की उसकी बदौलत मेरा DSP के रूप में सिलेक्शन हुआ था। तो जब माँ के पास गया, चरण छुए, तो माँ ने उसका आशीर्वाद लिया, तो वो माँ से मेरा जो वार्तालाप थी, मुझे भी बहुत अच्छा लगता, प्रेरणा मिलती है मेरे माता-पिता को देखकर। और मैं आज भी यही कहता हूँ कि माँ बाप की चमड़ी ने धूप धूल खाई है, माँ बाप की चमड़ी ने धूप धूल खाई है, तब जाके हमने ये चमक पाई है। तो उनकी मेहनत और उनके समर्पण और त्याग की बदौलत हमें ये सफलता मिली है। और मेरा सिलेक्शन हुआ, ट्रेनिंग हुई, ट्रेनिंग के बाद पासिंग आउट परेड होती है भोपाल में। उस समय मुझे सेकंड प्राइज़ मिला था। मेरी माँ भी आई हुई थी, तो उसे तो मालूम नहीं कि ये प्राइज़ क्या होता है, लेकिन वर्दी देखकर जो खुशी के माँ के आँखों में था, खुशी थी, तो माँ के जो शब्द थे वो यही थे कि ऐ गरीबी देख तेरा गुरूर टूट गया, तेरा मुंह काला हो गया, तू मेरी दहलीज पर बैठी रही और मेरा बेटा पुलिस वाला हो गया। जब हम लोग पढ़ते थे, बहुत छोटे थे, तो माता जी लोग, पिताजी लोग दूसरों के खेत बटाई को लेते थे ताकि कुछ ज़्यादा आय अर्जित हो जाए और उस पर काम करते थे। उनका कहना कि शरीर चलेगा तब तक हम स्वयं अपने काम से अपना जीवन यापन करेंगे। तो मैं बहुत सीखता हूँ अपने माता पिता से। और समय समय की बात है, यदि मैं पुरानी बातों का याद करूँ 2000 के पहले की, तो याद आता है कि एक बिस्किट के पैकेट के लिए हमको दो घंटे किसी के साथ काम कर रहे हैं, उसका ईंट उसको दे रहे हैं, या मतलब जो एक मजदूर करता है उसकी तरह बढ़िया, लेकिन खुशी-खुशी करते थे। सिर्फ एक छोटी सी लालच रहती थी कि बिस्किट का एक पैकेट मिल जाएगा। तो ये पुराने समय है, उस समय बहुत कुछ अभाव होता है, तब लगता है कि ये भी मिल जाए तो बड़ा अच्छा होगा। मैं जितना बचपन में पुलिस से डरता था, मैं नहीं चाहता कि लोग किसी भी उम्र में पुलिस से डरें, क्योंकि पुलिस कोई डरावनी चीज़ नहीं है। पुलिस जन सामान्य की सुरक्षा के लिए बनाई गई है। मैं जिस स्तर से उठा हूँ तो मुझे लगता है कि हर व्यक्ति जो मेरे पास आता है, मैं कोशिश करूँ कि उनको न्याय दिला सकूँ और उनको एक मन में ऐसा एहसास आए कि पुलिस खतरनाक चीज़ नहीं है, पुलिस बहुत अच्छी चीज़ है और पुलिस हमारे लिए बनी हुई है। और मेरा मानना है कि ज़िंदगी मेहनत से चमकती है, संघर्ष से निखरती है और ज़िंदगी किसी की भी हो धीरे धीरे सजती संवरती है।
असेच आणखी व्हिडिओ आणि बातम्यांसाठी डाउनलोड करा दिव्य मराठी अॅप.